नमस्कारम एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में। मंदिर की जगह School banwa do, जूस की जगह कोक पिलवा दो, रोटी की जगह पिज़्ज़ा खिलवा दो, ऐसी अनेकों चीज़ें। पर आज का जो टॉपिक है, मंदिर की जगह School banwa do या हॉस्पिटल बनवा दो, कुछ भी ऐसी चीज़ें, मंदिर की जगह कुछ और बनवा दो, ये चीज़ हमारे दिमाग में उठ क्यों रही है? और ये चीज़ आप देखो कि जो लोग हमारे ही कल्चर से रिलेटेड है वही लोग ये बात करेंगे। किसी और कल्चर का अगर कुछ बन रहा हो मॉन्यूमेंट या कुछ भी बन रहा हो, उनके प्रेइंग का जो जगह होती है उसके लिए कोई कुछ नहीं बोलेगा, कभी भी नहीं बोलेंगे। बट मंदिर की जगह बनवाना है School. क्या भारत में आज से पहले School नहीं थे क्या? School तो थे ही नहीं। खैर, ये तो School का जो आइडिया है वो अंग्रेजों के द्वारा लाया गया। भारतवर्ष में गुरुकुल हुआ करते थे, अनेकों अनेकों गुरुकुल हुआ करते थे भारतवर्ष में, जो अंग्रेजों के द्वारा भारत में आने के बाद जिनको तहस नहस किया गया एक स्ट्रेटजी के साथ। सो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे और हम ये आज इस वीडियो में देखने वाले हैं कि क्यों हमारे दिमाग में ऐसी सोच उठ रही है कि मंदिर की जगह School banwa do. मंदिर मतलब एक ऐसी जगह है जो School से, School मंदिर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, भले School में टीचर कैसे हो जो बच्चों को छेदते हो, कुछ करते हो, बच्चों को कुछ ना सिखाते हो, जिनको खुद कुछ नहीं आता, ऐसे स्कूलों में हम अपने बच्चों को भेजें जहां पर बच्चा केवल मार खाने के लिए जा रहा है। हम जिस, जिस एजुकेशन सिस्टम में हमने पढ़ाई करी है उस एजुकेशन सिस्टम ने हमें बस एक रट्टू तोता बना के रख दिया था। आप ऐसे एजुकेशन सिस्टम की बात कर रहे हो क्या? ऐसे School की बात कर रहे हो? जाओ जहां पर आज भी अंग्रेजी बोलना अच्छा माना जाता है और हिंदी में अगर आप बात कर लो तो ऐसा लगेगा कि आप पिछड़े हो। इंग्लिश में ही बोलो, भारतवर्ष में रहने के बावजूद भी आप इंग्लिश में ही बात कर रहे हो। मैं बैठा हूं एक सभा के सामने जहां पर सब लोगों को हिंदी बोलनी आती है, बट फिर भी हम इंग्लिश में बात कर रहे हैं। और एक सभा में बैठे हैं जहां पर गर्मी है, गर्मी चल रही है, गर्मियों के दिनों में भी हमने यहाँ तक बटन बांधे हुए हैं, उसके बाद यहाँ पे टाई लगाई हुई है और फिर ऊपर से कोट भी पहना हुआ है। और कई लोग तो काला कलर का कोट पहन के आ जाते हैं और अपने आप को, I don't know what is in their mind that कि अगर वो अपने काले काला कपड़ा पहना हुआ है और लाल, लाल कलर के अंदर शर्ट पहनी और टाई, टाई, टाई लगाई हुई, अनेकों चीज़ें ये हमारे दिमाग में भर दी गई हैं कि जब हम ये पहनेंगे तो हम दूसरों से अलग दिखेंगे और हमारी एक, एक अलग ही धाक होगी। सो, ये जो, ये जो पूरा हमारा एजुकेशन सिस्टम है, इस एजुकेशन सिस्टम की आप बात कर रहे हो क्या कि बच्चों को School भेज दो, मंदिर की जगह ऐसा School banwa do? क्या हम गुरुकुल नहीं बना सकते? School की जगह गुरुकुल बनवाओ। गुरुकुल के बारे में जानो कि गुरुकुल में क्या होता था, एक गुरु किस प्रकार से अपने जो उसके यहाँ बच्चे पढ़ने आते थे उनको किस तरीके से ट्रांसफॉर्म करते थे।
ये चीजें जानो तभी भारत सोने की चिड़िया कहलाया था। भारत में School नहीं थे, भारत में गुरुकुल थे और हर गुरुकुल में एक गुरु रहे होंगे जो उन बच्चों को सिखाते होंगे। और भारतवर्ष ही एक ऐसी जगह है जो मंदिरों के लिए जाना जाता था। हर गली मोहल्ले में एक मंदिर होता था, अभी भी मंदिर होते हैं, हर गली मोहल्ले में मंदिर होते हैं। सो हम लोग इतने बड़े बेवकूफ़ हैं क्या जो मंदिर हर जगह मंदिर बना रहे हैं और मंदिरों को इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं? क्या सच में भारतवर्ष में इतने बेवकूफ़ लोग थे जो मंदिर बनाते थे, मंदिरों में रहते थे? मैं एग्जाम्पल देना चाहूँगा स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद को तो पूरी दुनिया जानती है और उनके बराबर का जो इंटेलेक्ट है शायद ही हमने पब्लिक में ऐसे इंटेलेक्ट के बारे में सुना हो। उनसे बड़े-बड़े साइंटिस्ट आके डिस्कशन करते थे, जब उनको अपनी कोई थ्योरी देनी हो तो उनसे आके डिस्कस कर रहे हैं कि क्यों उपनिषदों में लिखी हुई जो बात है वो साइंटिस्ट नहीं समझ पा रहे हैं, तो स्वामी विवेकानंद से आके पूछ रहे हैं कि हमें बताइए कि ये यहाँ पर क्या कह रहा है। बड़े-बड़े साइंटिस्ट जो हुए हैं, निकोला टेस्ला से लेकर सब लोग जो भी क्रेडिट दे रहे हैं उपनिषदों को क्रेडिट दे रहे हैं, वेदों को क्रेडिट दे रहे हैं, भगवत गीता को क्रेडिट दे रहे हैं, परंतु भारतवर्ष के लोग बेवकूफ थे जो मंदिर बनाते थे। ये मेंटेलिटी आई कहां से, हमारे अंदर ये मेंटेलिटी आई कहां से? इसके दो कारण है, मैं इन दोनों कारण पर आज चर्चा करूंगा। एक तो सबसे बड़ी हमारी बेवकूफी है, दूसरा पहली चीज, पहली, पहली जो ये बेवकूफी है वो, वो आई हमारे दिमाग में कैसे आई है कि जब अंग्रेज हमारे ऊपर राज करने आए तो उनकी ये स्ट्रेटजी थी कि जब तक हम भारत का कल्चर डिस्ट्रॉय नहीं करेंगे तब तक यहाँ के लोगों पर राज नहीं किया जा सकता। तो भारत का कल्चर केवल और केवल भारत के मंदिरों की वजह से बना था। मंदिर एक ऐसी जगह है जहां पर हम एक एनर्जी फॉर्म को कॉन्सेक्रेट करते हैं। अब आप ये कहोगे कि एक एनर्जी फॉर्म से हमारी सभ्यता का या हमारे, हमारे डेवलपमेंट का क्या लेना देना, तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि कई जगह ऐसी होती है जहां धूप नहीं पड़ती है। जैसे आजकल सर्दियां चल रही हैं, सर्दी के मौसम में आप देखो आपके आसपास पेड़ पौधे या कोई भी फसल या खुद इंसान, क्या ये किस डेवलपमेंट की स्टेट में है? नहीं है। इस समय पर सन से जो एनर्जी धरती तक आनी है वो किसी प्रकार से कम है, हम लोगों तक वो एनर्जी पहुंच नहीं रही है। सो हम लोग डेवलपमेंट, लोग सुबह उठ ही नहीं रहे हैं, कोई सात बजे उठ रहा, आठ बजे उठ रहा, नौ बजे उठ रहा, उठने का मन ही नहीं कर रहा है, इतना ज्यादा इनर्शिया हमारे अंदर आ चुका है। सो अगर एनर्जी हम तक नहीं पहुंचेगी तो हमारा डेवलपमेंट होना मुश्किल है। अब जिस एजुकेशन सिस्टम के थ्रू हमने पढ़ाई करी ना, हमको तो अपनी बॉडी के बारे में ढंग से मालूम नहीं है, तो आप एनर्जी के लेवल की तो बात ही छोड़ दो, इनको पता ही नहीं है, इवन साइकोलॉजिस्ट को ही नहीं पता कि what is mind. They think that they are mind.
Okay, we are we are not mind, we are different from mind. कि माइंड और हम में हम हमारे अंदर डिफरेंस है। ओके, सो जब हम हमारे एजुकेशन सिस्टम में यही नहीं पता तो अनेकों लोगों को यही लगेगा उन वो अच्छे नंबर लिया है अपने पर, पेपर में अच्छे रट के जो भी करके उन्होंने मेहनत करके एग्जाम निकाल दिए, मैं उनके उनको क्रेडिट तो ऑब्वियसली देना है, बट जिस एजुकेशन सिस्टम के थ्रू उन्होंने पढ़ाई करी है अब उन्हें लगता है कि वही सब कुछ है, इसके अलावा कुछ और हो नहीं सकता। ऐसा नहीं है। तो जो एजुकेशन सिस्टम के थ्रू हम लोग गए उस एजुकेशन सिस्टम की लिमिटेशन की वजह से हमें लगता है कि इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें नहीं है। तो आपको अभी शायद समझने में भी थोड़ी परेशानी लगे कि क्या एनर्जी क्या होती है और किस प्रकार से कॉन्सिक्रेशन होता है, प्राण प्रतिष्ठा होती है। क्या हमारी टेक्स्ट बुक्स में ये पढ़ाया गया कभी कि सही में प्राण प्रतिष्ठा क्या होती है, मंदिर जाते ही क्यों है, मंदिर है क्या? नहीं पढ़ाया गया, कुछ भी नहीं पढ़ाया गया। बस ये बता दे बता दिया गया है अजंता एलोरा की कोई केव्स है, वहां ये मंदिर है, हो गया, मॉन्यूमेंट की तरह दिखा दिया बस। सही में कोई मॉन्यूमेंट नहीं है वो कि आप वहां जाओ और बस देख के आ जाओ। म्यूजियम नहीं है वो जगह है, वो जगह एनर्जी से थ्राइव करती है, जीती जागती एंटिटीज हैं वहां पर, जीती जागती। ऐसी अनेकों कहानियां आपको यूट्यूब पे आप खोल लेना, अनेकों अनेकों कहानियां मिल जाएंगी। जब चोरों ने उस जगह की जो मूर्ति है उस मूर्ति को चुराने की कोशिश करी, पर वो कुछ दूर लेके जाते, वापस उसी जगह छोड़ देते वो मूर्ति। क्या था इसमें? क्या वो चोर भी अंधविश्वासी थे? चोर तो चोरी करने आया ना, उसे तो मूर्ति चाहिए था। और हमारे ऊपर क्या ये क्या बोला गया है कि हम लोग अंधविश्वासी हैं। सही में भारतवासियों में अगर इतने अंधविश्वासी होती तो भारत का सबसे बड़ा जो मैथमेटिशियन है, भारत के सबसे बड़े मैथमेटिशियन श्री रामानुजन, दुनिया के सबसे बड़े मैथमेटिशियन, उनके द्वारा दी गई जो इक्वेशन है वो आज भी सॉल्व हो रही है। ओके, सो वो तो वो तो अंधविश्वासी नहीं रहे होंगे। वो जब दुनिया की इतनी बड़ी मैथमेटिक्स की इक्वेशंस दे रहे हैं, ब्लैक होल्स के बारे में इक्वेशंस दे रहे हैं, तब वो क्या, वो भी अंधविश्वासी है। लेकिन वो कहते थे कि मैं जो भी लिख रहा हूं वो मेरी देवी की वजह से, मेरी कुल देवी की वजह से है, नामागिरी देवी की वजह से है। वो सारा क्रेडिट नामागिरी देवी को देते थे। तो ये जो हमारे माइंड में ये चीज बिठा दी गई ना कि यू आर एवरीथिंग, हमारे अलावा कुछ भी नहीं है, हमारे अलावा कुछ और हो ही नहीं सकता, ये जो चीजें हैं, या फिर किसी किताब में जो लिख दिया गया उसके अलावा कुछ और हो नहीं सकता, यही सोच हमारे अंदर जब बैठी तो अब हम क्या कर रहे हैं कि मंदिर क्यों बना रहे हैं, मंदिर क्या ही करते हैं, मंदिर में जाके लोग जाते हैं, जल चढ़ाते हैं, जल चढ़ाना वेस्ट है, दूध चढ़ाना वेस्ट है, फूल चढ़ाना वेस्ट है, ये सब वेस्ट है, ये सब वेस्ट है। ठीक है, ये सारी चीजें वेस्ट बता दी गई। हम तो यही सोच, मैं भी यही सोचता था कि कर क्या रहे हैं वहां पे जाके, मंदिर में जाके हो क्या रहा है, पंडित जी घर में आ रहे हैं, कर क्या रहे हैं। हमारे माइंड मन में जो सवाल उठे उन सवालों का जवाब नहीं मिल रहा है तो हम क्यों करेंगे उसको, जो भी चीजें मंदिर में करी जाती हैं। परंतु इन्हीं इन्हीं चीज़ों की वजह से हमारे अंदर जो सवाल थे वो उनका जवाब जब नहीं मिला तो फिर ऑब्वियस सी बात है, हम तो यही कहेंगे ना कि Mandir ki jagah School bana do। पर मैं उन सब लोगों से पूछना चाहता हूँ कि जिन स्कूलों की तुम बात कर रहे हो या जिस School में मैं पढ़ा हूँ, मेरे साथ अनेकों बच्चे पढ़े हैं या आज की डेट में अनेकों कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, वहाँ पर हो क्या रहा है? जाकर देखो उन स्कूलों की हालत। कौन से School की बात कर रहे हो, कौन से School की बात करी जा रही है? जिद्दू कृष्णमूर्ति जी के School की बात करी जा रही है या ईशा संस्कृति के स्कूल्स की बात करी जा रही है या कोई प्राइवेट स्कूल्स की बात करी जा रही है, जहां पर एजुकेशन बस उन जगहों पे एजुकेशन नाम मात्र की है। मैथमेटिक्स के, मैथमेटिक्स में हम लोग इंटीग्रेशन पढ़ते हैं, डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़ते हैं। मुझे तो आज तक नहीं पता चला कि क्यों पढ़ी मैंने वो डिफरेंशियल इक्वेशंस और ये इंटीग्रेशन इंटीग्रल कैलकुलस क्यों पढ़ी मैंने, मेरे को क्या ज़रूरत है? मैं तो आज आपके सामने वीडियो बना रहा हूँ, मुझे क्या जरूरत थी इन सब चीज़ों की, तो क्यों पढ़ी हमने? साइंस में बच्चे साइंस ले रहे हैं, सत्तर अस्सी परसेंट आगे साइंस ले ली। जिन बच्चों, जिन बच्चों की कम परसेंटेज आई उनको ये बोल दिया कि तुम मैथ्स नहीं पढ़ सकते हो। क्यों? वो पढ़ सकता है, आपने उसको पढ़ने नहीं दिया, आपने उसको ऐसा एनवायरनमेंट नहीं दिया। School में आप एक क्वेश्चन ना कर पाओ, टीचर आपको मारते थे। हमको बहुत मारा टीचरों ने, अंग्रेजी के मास्टर, वो अंग्रेजी के मास्टर ने तो इतना मारा जिसकी कोई हद नहीं है। क्यों भाई? आपको अब उन स्कूलों में ऐसे मास्टर हैं जिनको ये नहीं पता कि बच्चों के साथ कैसे ट्रीट करना है। ऐसे School बनवाए हम नहीं बना सकते। जहां पर जिस जगह पर आदमी ट्रांसफॉर्म हो उन जगहों की जरूरत है। पढ़ तो बच्चा यूट्यूब से भी लेगा, ठीक है, तुम्हारे बच्चों को School जाने की जरूरत नहीं है। ओके, बच्चों को जरूरत है एक ऐसी जगह है जाने की जहां पर वो डेवलप हो सके, उसका माइंड ब्लॉसम कर सके। बच्चा अभी एक कली है, ठीक है, वो कली को खिलाना है, ऐसी जगह पर भेजो उसको, School भेजो। जाओ, कितने बच्चे School में खुश हैं, कितने ही बच्चे School में खुश हैं। अगर School में बच्चे खुश हो रहे होते तो बच्चे आत्महत्या क्यों करते? कितने ही बच्चे कोचिंग सेंटर जाके खुश हैं, कितने ही बच्चे School कॉलेज जाके खुश हैं? नहीं है। आप टॉप आईआईटीज की बात कर लो, वहां पर जाके बच्चे, बच्चा टॉप लेवल का एग्जाम निकालता है फिर भी आत्महत्या कर लेता है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? आप ऐसे स्कूल्स की बात कर रहे हो? नहीं, हमें ऐसे School नहीं चाहिए, हमें एक ऐसी जगह चाहिए जहां पर जाके बच्चा फ्लरिश हो। तो उन स्कूलों की बात करो। School तो बहुत है भारतवर्ष में, बहुत ज़्यादा है, पर आदमी का ट्रांसफॉर्मेशन केवल मंदिरों में जाकर ही होगा। आप बड़े-बड़े लोगों को सुन लो, जो भी ये कह रहे हैं ना कि Mandir ki jagah School banwa do। मार्क जुकरबर्ग नीम करोली बाबा जी के पास गए थे और नीम करोली बाबा जी ने एक आश्रम स्थापित किया है जहां पर उन्होंने बजरंग बली हनुमान जी का मंदिर बनाया है। क्यों जाते हैं लोग वहां? मार्क जुकरबर्ग एक बार मिले, उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो गई। स्टीव जॉब्स एक बार मिले, उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो गई। ऐसे हजारों हजारों लोग हैं। आप जाओ देखो, कोई लोग जब केदारनाथ जाते हैं उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो जाती है। और अभी तो प्रेमानंद महाराज जी हैं, उनके पास कितने लोग जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? क्यों जा रहे हैं? School में जाओ, School में जाओ, टीचरों के पास जाके पूछो, सवाल पूछो।
जो आईएएस के बड़े बड़े आईएएस के जो कोच जहाँ पर कोचिंग करवाते हैं, कोच लोग जो हैं, वो सब प्रेमानंद जी महाराज के पास जा रहे हैं या फिर ईशा योगा सेंटर में जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? इसरो के साइंटिस्ट टॉप लेवल जो प्रोजेक्ट हेड थे अभी चंद्रयान के, वो भी ईशा जाते हैं, विजिट करते हैं, टेम्पल्स में विजिट करते हैं। और जब वो इनका मिशन लॉन्च होने वाला था तो वो लोग अनेकों मंदिरों में गए, वहां पर उन्होंने अपनी विशेष मांगी। क्यों भाई, ये सब अंधविश्वासी हैं क्या? क्या तुम इन साइंटिस्ट से बड़ा तुम्हारा दिमाग है क्या? प्रोजेक्ट हेड जो चंद्रयान के हैं उनसे बड़ा शायद मुझे लगता नहीं कि भारत में किसी का दिमाग उनसे बड़ा होगा, है ना। उनके उनसे ज़्यादा सोचने समझने की क्षमता, इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी बहुत कम लोगों में ही होगी। क्या आप उनसे बड़े हो? आपको नहीं लगता कि उनमें दिमाग होगा? वो नहीं सोच सकते कि हम भगवान के आगे क्यों जा रहे हैं? मंदिर मंदिर में एक मूर्ति के आगे हम सर क्यों झुका रहे हैं, क्यों झुका रहे हैं? इतने बड़े बड़े भारत में जो जो भी विद्वान हुए, कालिदास ले लो, स्वामी विवेकानंद ले लो, श्री रामाकृष्ण परमहंसा ले लो, और अभी तो मैंने ऑलरेडी श्री रामानुजन की बात कर दी, ऐसे अनेकों लोग हैं। कितने के एग्जाम्पल मैं आपको गिनाऊं, कितने लोगों के मैं एग्जाम्पल गिनाऊं जो केवल एक मंदिर में जाके उनका डेवलपमेंट हुआ, केवल और केवल। तो मंदिर वो जगह है जहां पर जाके आपका डेवलपमेंट होगा, होना ही चाहिए। उसको बनाया इसलिए इस तरीके से गया है। क्या आपने कभी एक मंदिर के आर्किटेक्चर को देखा है क्या? अनेकों चीजें जो उस मूर्ति में बनाई गई हैं। जब भी आप श्री राम की जो मूर्ति बन रही है, उस मूर्ति को भी आप अगर आप देखोगे तो वहां पर किस किस तरीके से एक छोटी से छोटी डिटेल दी गई है। कैसे बना रहा होगा वो इंसान मूर्ति? कोई और क्यों नहीं बना रहा है वैसी मूर्ति? कुछ तो बात होगी उसके अंदर। वो आर्किटेक्चर आ कहाँ से रहा है? वो आर्किटेक्चर, अब ये कहेंगे लोग कि आर्किटेक्चर भारत में अंग्रेज लेकर आए, उससे पहले देखो भारत में कितने बड़े बड़े मंदिर हैं, कितने बड़े बड़े मंदिर हैं, ठीक है, वो अंग्रेजों के पहले से बने हुए हैं। हमारे दिमाग में बातें बिठा दी गई, हम जब स्कूल में पढ़ते थे कि जब भारत में अंग्रेज आए तो उन्होंने रेलवे डाली, उन्होंने रोड डाली। अच्छा, वो नहीं आते तो हम लोग नहीं बना पाते क्या रेलवेज और रोड? क्या आज भी हम लोग रेलवेज और रोड नहीं बना रहे हैं? हाँ, अगर आप उसी उसी जिस जिस डेवलपमेंट, जिस जिस फेज में हमारा देश आज से 10-15 साल पहले था, उसी सोच के अंदर अगर आप रहते तो आप हमेशा ये कहते हैं कि अंग्रेजी सब कुछ है, हम कुछ भी नहीं है, हम कुछ भी नहीं है। तो ये आप इसी सोच के अंदर रखे गए इतने समय तक, तो आपके अंदर ये तो आएगा ही कि मंदिर की जगह स्कूल बनवा दो। और तुम ही क्यों बोल रहे हो यार, कोई और कम्युनिटी क्यों नहीं बोल रही है ऐसा? हमारे ही कम्युनिटी से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, हमारे कल्चर से जो रिलेटेड लोग हैं, वो केवल ही क्यों बोल रहे हैं? आप सोचो इस चीज़ को। ओके, इसके अलावा दूसरी चीज़, खैर ये तो ये तो एक पॉलिटिकल इशू भी हो सकता है, लेकिन दूसरी चीज़ मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि हम लोगों की ये बहुत बड़ी कमी है। जितने भी ये लोग मंदिरों में रहते हैं या किसी प्रकार से जो इंडियन कल्चर रहा है उसके अप, उससे उसके प्रवक-, वक्ता या प्रवक्ता टाइप के हैं ये लोग। इन लोगों की कमी की वजह से हम लोगों के दिमाग में सवाल उठता है, हम खुद जवाब नहीं दे सकते कि अगर कोई छोटा बच्चा हमसे आकर पूछ ले कि हम मंदिर क्यों जाते हैं, तो हमारे टाइम पे लोगों के पास जवाब नहीं होते थे। जब हम पूछते थे किसी को नहीं पता कि सही में हम जा क्यों रहे हैं, हम एक मूर्ति के आगे सर क्यों झुका रहे हैं, क्यों झुका रहे हैं नहीं पता। तो ये उन लोगों की कमी की वजह से, उन लोगों की ही कमी है। आप जो चीज आप करते हो आप उसके बारे में लोगों को बता ही नहीं पा रहे, क्योंकि आपने खुद, खुद आपने ढूँढने की कोशिश नहीं करी, आपने बस उसको एक पैसा कमाने का जरिया बनाया, पैसा कमाने का जरिया बनाया। इस वजह से लोगों में ये चीजें नहीं पनपी कि हम मंदिर जा क्यों रहे हैं। ओके, ये चीज़, ये हमारी कमी है, हमें अपनी आने वाली जनरेशन को ये बताना है। ये मेरे चैनल का केवल एक ही मोटिव है कि हम अवेयरनेस क्रिएट करें। केवल अपने लिए बात नहीं कर रहा हूं मैं, हर एक ह्यूमन बीइंग जो इस धरती पर पैदा, और ह्यूमन बीइंग क्या, जानवर, आपने सुना होगा ना कि बड़े-बड़े जो ऋषि महामुनि थे उनके, उनके आश्रम के आसपास आने के बाद जो हिंसक पशु थे वो भी अपनी हिंसा की प्रवृत्ति छोड़ देते थे। ऐसा क्या है? हिंसा की प्रवृत्ति का मतलब समझते हो? एक आदमी को अगर गुस्सा आ रहा है तो हिंसक ही हो जाता है, वो मारने को रेडी रहता है, ठीक है। तो ये प्रवृत्ति आप, आप भी छोड़ना चाहते हैं, आप मंदिर भी नहीं जाते हो ना, तभी भी आप गुस्सा नहीं होना चाहते, आप एंग्जाइटी में नहीं आना चाहते। तो ये हो कैसे रहा है? वो जो ऋषि मुनि हुए उनके तपोबल से हुआ। और जब ऋषि मुनि चले जाते हैं तो उसके बाद वो एक एनर्जी स्पेस क्रिएट करते हैं, क्योंकि जो काम वो ऋषि मुनि कर रहे थे उनकी जगह अब वो एनर्जी स्पेस वो काम करेगा। इसी ये चीज़ है बस, आपको किसी भगवान में भरोसा नहीं करना है, किसी, किसी चीज़ में भरोसा नहीं करना है। अगर कहीं जब धूप, धूप नहीं निकल रही है मान लो किसी जगह, ठीक है, दस बारह, दस बारह बजे तक धूप नहीं निकली, अचानक से तीन या चार बजे धूप निकलने लगी, तो आप क्या करोगे? अपने कमरे से निकल कर बाहर धूप में जाओगे ना, क्योंकि वहां से आपको एनर्जी मिल रही है। तो ऐसी जगह है जहां पर जाकर आपका एनहेंसमेंट हो सकता है। ऐसी जगहों में, ऐसी जगहों का स्थापित होना ज़रूरी है और ऐसी ही जगह मंदिर है। मंदिरों को मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, करप्शन तो हर जगह घुसता है, लेकिन ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप ऐसी जनरेशन पैदा करो, ऐसी जनरेशन, ऐसी सोच पैदा करो कि जो, जो उस जगह को दूषित ना होने दे। उनके दिमाग में ये चीज़ बैठाओ। It is not about हम गॉड को बाउ डाउन कर रहे हैं। ओके, हमने नहीं देखा किसी को तो हम कैसे मान लें कि गॉड है? क्या पता ये शरीर हमने खुद ही बनाया हो, क्योंकि हम अपने आप को नहीं जानते हैं। तो किसी को गॉड मानने से बढ़िया है कि आप केवल उस जगह पर जाओ, उस जगह की एनर्जी को एब्जॉर्ब करो, बस सिंपल इतनी सी बात है। कौन कह रहा है आपको वहां पे जाके दूध चढ़ाओ या जो कुछ भी फूल चढ़ाओ? कोई नहीं कह रहा है, कोई भी नहीं कह रहा है। आपको जाना है उस जगह पर जाओ, बैठो, थोड़ी देर वहां पर बैठो, एनर्जी एब्जॉर्ब करो, निकलो। सिंपल सी बात है, जैसे अपनी गाड़ी में आप तेल डलवाने जाते हो या अपने मोबाइल की बैटरी बैटरी चार्ज करते हो, उसी प्रकार से आप अपनी बैटरी अपने आप को चार्ज करो उस जगह से और करो अपनी दिनचर्या शुरू। इसीलिए भारतवर्ष में छोटे छोटे प्रोसेसेस किए जाते हैं, किए जाते थे। जिस प्रकार से आप सो के उठकर रिचार्ज होते हैं ना, उसी प्रकार से आप एक मंदिर में जाकर तो देखो, पावरफुल मंदिर में जाके तो देखो, आपको पता चलेगा कि आप वहाँ से कुछ लेकर आए हैं, कोई चीज़ आपके साथ हमेशा है। और बहुत सारे लोगों को अब लगे ये लगेगा कि सोने से तो हमें रिचार्ज मिलता है। मैं आपसे केवल इतनी बात कहूँगा कि आपको पता है कि जब आप सोते हो तो आप कहाँ जाते हो, कौन सी स्टेट में जाते हो, क्या बोलते हो उसको, ऐसा क्या हो रहा है सोते हुए कि आप एनर्जाइज फील कर रहे हो सोने के बाद। ये फिजिकल रेस्ट नहीं है, ये कुछ और ही चीज़ है, कुछ और ही चीज़ है। तो जिन लोगों के पास एक्सेस है, जिन लोगों को मालूम है कि किस प्रकार से एनर्जी का प्ले हो रहा है, they are creating something for us. अब अगर यही प्राण प्रतिष्ठा विदेशों में हो रही होती, यही प्राण प्रतिष्ठा अगर अमेरिका वाले कर दे या इंग्लैंड वाले कर दे या कोई और देश कर दे, तब यहाँ के जो ये इंटेलेक्चुअल लोग हैं ना, अरे वाह वाह ऐसा ही होता है। तो ये जो सोच है ना, ये ये हमारे अंदर बिठाई गई थी। इसी सोच को तोड़ने का समय आ चुका है और यही सोच हमें तोड़नी है। सो लेट्स बिगिन दिस, ठीक है। तो दोबारा से आपके सामने अगर कभी कोई कहे कि मंदिर की जगह School banwa do, तो उसको अवश्य आप कहें, बताएं कि मंदिर होता क्या है पहले। और कुछ भी फॉल्स क्लेम, कुछ भी फालतू बोलने से बढ़िया है कि आप पहले जानो तो मंदिर क्यों बनाए जाते हैं। कितने लोग ऐसे हैं जिनकी मंदिरों में जाकर जीवन परिवर्तित हो गया। अंधविश्वास इसको बोला गया, इंडियन कल्चर को अंधविश्वास बोला गया, ओके, लेकिन वो अंधविश्वास नहीं था। अंधविश्वासी तो आपको पता है कि कौन अंधविश्वासी है और किन के यहाँ सही में टेक्नोलॉजी थी, किन्होंने भारत में जो अपने आप को बड़े कल्चरवादी बताते हैं, जिन जो कहते हैं कि हम लोग तो बहुत बड़े कल्चर से आते हैं, उन्होंने भारत में आके क्या क्या किया, भारत के कल्चर को आके उन्होंने तबाह किया, तो उनका कल्चर कैसा होगा, आप उनसे सीखोगे या उनको हमसे सीखना चाहिए? सो, इन चीज़ों को पहले खुद जानो कि मंदिर होता क्या है और अच्छे से जानो प्राण प्रतिष्ठा होती क्या है। जिस प्राण प्रतिष्ठा की बात वो कर रहे हैं वो प्राण प्रतिष्ठा है क्या एक्चुअल में, पहले जानो तो प्राण है क्या, ये प्राण शब्द आया कहाँ से, ये प्राण शब्द आया है कहाँ से, ये क्या दर्शा रहा है, जानने की कोशिश तो करो। आपके School में, हमारे School में आठवीं या नौवीं क्लास तक संस्कृत पढ़ाई, संस्कृत पढ़ाई केवल इसलिए पढ़ाई कि हम एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पाए, वो भी नहीं कर पाते हम, हमें संस्कृत बोलनी नहीं आती है।
थोड़ी सी ग्रामर पढ़ा दी, किसी को पता ही नहीं है, बस रट रहे हैं, रट रहे, संस्कृत रट ली रट ली, हो गया। क्यों पढ़ाई हमको तुमने, क्यों, क्या फ़ायदा है उसका? कोई फ़ायदा नहीं है। कोई फ़ायदा तो तब होगा जब आप उसका एप्लीकेशन सिखाओगे। कुछ भी नहीं सिखाया, हमारा एजुकेशन सिस्टम इतना बेकार है। सब बदलने की का टाइम आ गया है। जितने भी मेरे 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 छोटे भाई बहन हैं, व्यूअर्स हैं, या फिर जो मेरे से भी बड़े लोग हैं, अगर आप किसी अच्छी पोजीशन में हो so this is the time to act. जितने भी जितने भी छोटे लोग हैं मेरे से, मैं आप सभी लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई अपने आप को ऐसी पोजीशन में लेकर आ जाना कि जहाँ पर अगर आप कुछ चेंज ला सको, पॉजिटिव चेंज ला सको। ताकत का आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि हम अपने साथ साथ अनेकों लोगों का अनेकों लोगों का जो हमारे आसपास रहते हैं, हमारे देश में रहते हैं और फिर पूरे वर्ल्ड में रहते हैं, सबका कल्याण हम कर सके, कोई भी ना छूटे। हमारे यहाँ तो ये कहा जाता है कि जानवरों की भी मुक्ति होती है, तो हम तो फिर भी इंसान हैं। तो अपने आप को ऐसी पोजीशन में लेकर आओ जहाँ पर हम एक ऐसा एजुकेशन सिस्टम बना सके जहाँ पर बच्चा फ्लरिश हो, बच्चा जो एक कली की फॉर्म में पैदा होता है वो फूल बन सके, वो जीवन को जान सके। I hope कि इस वीडियो में मैंने किसी के इमोशंस को हर्ट ना किया हो, and this video is only for only only for awareness. मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं उन सबको मैं अवेयर करवाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोग आप लोग और हम लोग मिलकर पहले भारत के कल्याण की बात करें, फिर विश्व कल्याण की बात करें। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के ऊपर। वीडियो चाहते हैं प्लीज़ प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा, उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, धन्यवाद।